तुल्सी महारानी भगवान नारायन की प्रिया है वह साक्षाद लक्षमी स्वरूपा है तुल्सी महारानी को भगवान के निमित से ही तोड़ना चाहिए या लेना चाहिए जब भी हम तुल्सा जी लेने जावें तो उनसे आज्या लेनी चाहिए कि है मिया मैं भगवान के लिए आपको ले जा रहा हूं नेविद्ध लगाने के लिए भगवान की पूजा में तो आप मुझे आग्या प्रदान करें वोग सहरा स्वीकार करेंगे और सालिक गराम की सेवा में तुलसा जी बहुत अनिवार है बिना तुलसा जी के सालिगराम की सेवा फलिभूत नहीं होती है और तुलसा जी रवीवार के दिन इस पर्ष भी निशेद है तोड़ना भी निशेद है जल चड़ाना भी निशेद है ऐसे में यदि हमें तुलसा जी की आउशक्ता है तो पूर्वो में चूटी हुई तुलसा जी, उनकी पत्ती, उनका बीज, उनकी डंडी, इन सब से यहां कारिय संभव हो सकता है, भोग लगा सकते हैं, भगवान की पूजा कर सकते हैं, भगवान को प्रसंद कर सकते हैं, तुलसा जी भगवान स्री हरी के समान ही है, इसलिए उनका सम्मान करना चाहिए, उनको बिना अनुमती से तोड़ना नहीं चाहिए, उनकी सेवा करना चाहिए, तुलसा जी के समीप में घीका दीपक लगाने से लक्ष्मी नारायन की सैयुक्त क्रपा हमारे जीवन में प्राप्त होती है। कार्तिक मास में भगवान शीवजी को भी तुलसा जी चड़ाई जाती है, जिससे हरी हर मिलन में भगवान शीवजी को तुलसा जी और भगवान नारायन को बिल्वपत्र प्रदान किया जाता है, जिससे कि उन दोनों की प्रसंदता, उन दोनों की क्रपा हमारे जीवन में प् स्रीकल